हेलो एवरीवन, मेरा नाम है दिनेंद्र तोमर और आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Computer Gyan Kendra में। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, आज का वीडियो है how to grow your business. जी हाँ, यदि आप आ, कोई एजुकेशनल इंस्टिट्यूट चलाते हैं या आपका कोई कोचिंग सेंटर है या आपकी कोई ऑनलाइन वर्कशॉप है, ऑनलाइन वर्कशॉप का मतलब क्या तो आप एमपी ऑनलाइन का काम करते हैं या आप सीएससी का काम करते हैं, तो आज का वीडियो आप सभी लोगों के लिए ही बनाया जा रहा है। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आपके ही फायदे की बात इस वीडियो के माध्यम से मैं करने वाला हूं। तो यदि आप आ, कोई एजुकेशनल आपका इंस्टिट्यूट है तो सबसे पहले हम आपको बात करते हैं, थोड़ा सा बेसिक नॉलेज देते हैं बिजनेस के बारे में कि अगर आप कोई एजुकेशनल इंस्टिट्यूट चला रहे हैं या फिर आपका कोई कोचिंग सेंटर है या आप ऑनलाइन वर्कशॉप चलाते हैं जैसे कि एमपी ऑनलाइन और सीएससी, ठीक है, तो आपके लिए जो सबसे बड़ी ज़रूरत है वो ज़रूरत क्या होगी आपकी? आपकी ज़रूरत है स्टूडेंट या आपकी शॉप में आने वाले कस्टमर। यदि आपका कोई एजुकेशनल इंस्टिट्यूट यानी कि यदि आप कोई डीसीए पीजीडीसीए रिलेटेड कोर्स करवाते हैं आपके इंस्टिट्यूट के माध्यम से, या आपका कोई कोचिंग सेंटर है, आप स्कूल के बच्चों को कोचिंग देते हैं, आप किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट की लाइक फिजिक्स की, केमिस्ट्री की, मैथ्स की कोचिंग देते हैं, या आप ऑनलाइन का काम करते हैं, एमपी ऑनलाइन का काम कर रहे हैं या सीएससी का काम कर रहे हैं, आप एमपी के हों या एमपी के बाहर के हों, कहीं से भी हैं आप, यदि आपके पास भी इनमें से किसी भी एक प्रकार का बिज़नेस आर्किटेक्चर, बिजनेस स्ट्रक्चर है, तो आपको सबसे बड़ी जो जरूरत पड़ेगी वो किसकी है? स्टूडेंट की और कस्टमर की। अब यहां पर स्टूडेंट और कस्टमर आपसे आकर डायरेक्ट आपको बिना ज्यादा परेशान किए आसानी से कन्वर्ट हो जाए एडमिशन के लिए, या आपके पास जो भी आप उसको सुविधा प्रदान कर रहे हैं वो आपसे करवाने के लिए। लाइक अगर आप ऑनलाइन बिजनेस में हैं तो आपका जैसे कि हम बात करें, अगर पैन कार्ड आप बनाते हैं, आधार कार्ड की सर्विस आप देते हैं, या कोई ऑनलाइन फॉर्म भरने का काम आप करते हैं, तो कस्टमर आपके पास आए और आपसे सीधे काम करवाए, आपसे ज़्यादा इंक्वायरी ना करे, या आपसे ज़्यादा चीज़ें पूछे ना कि भाई आप कितना चार्ज लेते हैं या आपके यहाँ क्या-क्या सुविधाएं उपलब्ध हैं, ये सारी चीज़ें वो आपसे आके बार-बार आपसे ना पूछे और डायरेक्ट वो आपके पास आए और आपको कन्वर्ट हो जाए। लाइक स्टूडेंट आपके पास आ रहा है और सीधे फॉर्म भर के आपके पास एडमिशन ले रहा है, तो आपको भी कितना अच्छा लगेगा, ठीक है। इसके अलावा आपने जो फीस या आपने जो चार्ज उसे बताया है वो उसमें डिस्काउंट भी ना मांगे आपसे, ठीक। आपने अधिकतर देखा कि अगर अगर आप उनसे बोलते हो कि भाई हमारी फीस जो है वो बारह हज़ार है, तो सामने वाला कस्टमर बोलेगा या स्टूडेंट बोलेगा कि नहीं सर ये बहुत ज़्यादा है, इसे आप कम कर लीजिए, आप दस में करा दीजिए, आप आठ में करा दीजिए। या आप कोई फॉर्म भरते हो तो वो आप चार्ज बोलते हो कि भाई पैन कार्ड का चार्ज हम ढाई सौ रुपये ले रहे हैं, तो सामने वाला कस्टमर बोलेगा कि नहीं भाई हमको दो सौ में करके दीजिए, नहीं तो हमको डेढ़ सौ में करके दीजिए। तो ये सारी प्रॉब्लम्स आपके साथ ना आए, ये सारी प्रॉब्लम्स आपको फेस ना करनी पड़े। क्या तरीके होंगे जिस तरीकों के माध्यम से, किन तरीकों के माध्यम से आप अपने बिजनेस की ग्रोथ कर सकते हैं, किन तरीकों के माध्यम से आप इन लोगों को कन्वर्ट कर सकते हैं। देखिए, सबसे मेन चीज, आपका कोई अगर एजुकेशनल इंस्टीट्यूट या जो भी चीज़ हम आपको बार बार यहाँ पर बता रहे हैं, आपको स्क्रीन पर दिखाई भी दे रही है, यदि इनमें से कोई भी एक बिजनेस आप करते हैं, ठीक है, तो आपके लिए जो बेसिक या जो मेन चीज है आपके बिजनेस को ग्रो करने के लिए वो क्या है, वो है स्टूडेंट या आपके कस्टमर, ठीक है। चलिए अब बात करेंगे कि स्टूडेंट क्यों नहीं आता आपके पास। समझिएगा, एक एक स्लाइड को, एक एक बात को बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा, आपके काम की बात है, आप रिलेट जरूर करेंगे कि हाँ ये आपके साथ भी होता है और क्यों होता है इसका कारण भी बताऊंगा, साथ ही साथ वीडियो के लास्ट में आपको इसका रिजल्ट भी दिखाऊंगा, आपको इसका आ, किस प्रकार से आप इसका सॉल्यूशन है वो भी आपको बताऊंगा, ठीक है। तो स्टूडेंट क्यों नहीं आता आपके पास, क्या स्टूडेंट नहीं है? क्या आपके आसपास के क्षेत्र में, अगर आपका एक एग्जाम्पल ही लेके चलते हैं कि आपका कोई कंप्यूटर का सेंटर है, ठीक है, क्या आपके पास स्टूडेंट नहीं आ रहे हैं तो उसका कारण क्या हो सकता है? पहला कारण, अगर हम मान के चले कि स्टूडेंट नहीं है, ऐसा है क्या? ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर आप सोचते हैं कि आपके यहाँ एडमिशन कम आ रहे हैं तो हो सकता है इस सेशन में स्टूडेंट ही ना हो, ऐसा नहीं होता है, क्योंकि स्टूडेंट बहुत सारे हैं, ऑलरेडी हैं। भाई पिछले साल आप देख रहे हो कि ट्वेल्थ में कितने सारे बच्चे पास आउट होते हैं, कितने सारे बच्चे ग्रेजुएशन करते हैं। आपके आसपास ऐसे ढेरों बच्चे हैं जो अभी भी ट्वेल्थ पास आउट हैं या जिनको कोचिंग की आवश्यकता है या जो कोर्स करना चाहते हैं, बहुत सारे बच्चे आपके आसपास। इस बात को आप सबसे पहले तो बिल्कुल नकार दें कि स्टूडेंट नहीं है, स्टूडेंट अवेलेबल हैं, लेकिन वो आप तक क्यों नहीं पहुंच पा रहे, क्या कारण है जिस कारण से वो आप तक नहीं पहुंच पा रहे, आगे अपन कारण भी डिस्कस करेंगे। इसके बाद दूसरा यहां पर एक पॉइंट आता है कि स्टूडेंट बढ़ जाते हैं। बिल्कुल ये बात सही है, यदि आपके पास, आप देख रहे हैं कि आपके एरिया में आप अगर कोई कंप्यूटर एजुकेशन प्रोवाइड करवा रहे हो, आपके एरिया में आपके अलावा भी और भी कुछ इंस्टीट्यूट होंगे जो कंप्यूटर एजुकेशन प्रोवाइड करवा रहे हैं, या एमपी ऑनलाइन का काम कर रहे हैं तो आपके अलावा भी बहुत सारे एमपी ऑनलाइन की शॉप होंगी जो इस काम को करते होंगे, एमपी ऑनलाइन का काम करते होंगे। तो स्टूडेंट या आपके जो कस्टमर है वो क्या हो जाते हैं, बढ़ जाते हैं। कुछ आपके पास आ रहे हैं, कुछ जो है किसी दूसरे के पास जा रहे हैं। अब यहां पर स्टूडेंट बढ़ जाते हैं, जिससे नंबर ऑफ स्टूडेंट की संख्या जो होती है आपके पास कम हो जाती है। एक कारण ये हो सकता है, ठीक है। इसके बाद पुराने स्टूडेंट का एक्सपीरियंस अच्छा नहीं था। आपके यहां आपने पिछले सेशन में कुछ बच्चों को पढ़ाया होगा, तो हो सकता है वो बच्चे आपको रिकमेंड नहीं कर रहे हैं दूसरे लोगों को, ठीक है। यानी कि आपके यहां से जो बच्चे ऑलरेडी पढ़ चुके हैं वो जाकर बाहर किसी दूसरे स्टूडेंट को ये बोल रहे हैं कि भाई आप उनके यहां से मत करो, या फिर आपके बारे में कोई निगेटिव ब्रांडिंग कर रहे हैं, जिस कारण से स्टूडेंट जो है आपकी सेंटर में नहीं आ पा रहे। तो इसको आपको थोड़ा सा वर्कआउट करना पड़ेगा इसके ऊपर, और आपको इसके लिए थोड़ा उनको बेहतर जो है एक्सपीरियंस कराना पड़ेगा। क्या तरीके होंगे उसके लिए वो भी आगे डिस्कस करेंगे जरूर, ठीक है। अभी हम देख रहे हैं स्टूडेंट क्यों नहीं आ रहा है। इसके अलावा एक और पॉइंट है कि नया स्टूडेंट आपको जानता ही नहीं है। भाई आपने पुराने स्टूडेंट जो आपके पास हैं उनको तो आपने पढ़ा दिया, उनके थ्रू आपने बोला कि भाई आप जो है नए स्टूडेंट को लेकर आओ, तो वो अपने कनेक्टेड स्टूडेंट को लेके आ रहा है। लेकिन हो सकता है कोई ऐसा नोन पर्सन है, कोई नया बंदा है, नया स्टूडेंट है जो आपसे जुड़ना चाहता है, लेकिन वो आपको जानता ही नहीं है। वो आपके सेंटर से या उसको कोचिंग करनी है, उसको कंप्यूटर कोर्स करना है, या वो कोई फॉर्म भरवाना चाहता है, लेकिन जब तक वो आपको नहीं जानता तो वो आपके पास कैसे आएगा। ठीक है, एक कारण ये हो सकता है। इसके अलावा या आप नए स्टूडेंट तक नहीं पहुंच पा रहे हैं। देखिए दो पॉइंट है यहां पर कि या तो नया स्टूडेंट आपको नहीं जान पा रहा, वो आप तक नहीं पहुंच पा रहा है, या एक कारण ये भी है और जो सबसे बड़ा कारण ये बोल सकते हैं कि आप उस स्टूडेंट तक नहीं पहुंच पा रहे हैं। स्टूडेंट को आप तक पहुंचने के पहले आपको स्टूडेंट तक पहुंचना पड़ेगा। सबसे पहले जब तक आप उस व्यक्ति तक नहीं पहुंचेंगे तब तक वो आपको नहीं जान पाएगा, है ना। बहुत सारे तरीके होते हैं जिसके माध्यम से आप उस स्टूडेंट तक पहुंच पाएंगे। क्या तरीके होंगे, चलिए आगे डिस्कस करेंगे। एडमिशन के लिए आपको स्टूडेंट और कस्टमर इन दोनों के सबसे पहले तो थोड़ा सा इनके बिहेवियर को समझना पड़ेगा। अब डिस्कस करेंगे इनके थोड़े से बिहेवियर के बारे में और आप इसे अपने पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ा सा सोच के देखिएगा। देखिए, अगर आप चाहते हैं वाकई में ग्रोथ तो आपको इस वीडियो को पूरा देखना होगा और दूसरी चीज, हर एक पॉइंट से आप कनेक्ट जरूर हो जी, हो, हो जाइए। ठीक है, देखिए क्या होगा कि जब तक आप इसे वाकई में नहीं समझेंगे कि यहाँ पर प्रॉब्लम कहाँ पर आ रही है, तो आपके इंस्टिट्यूट में जैसा अब तक चल रहा था वैसा ही आगे भी चलेगा। आप यदि वाकई में ग्रोथ चाहते हैं तो थोड़ा सा समझना पड़ेगा चीज़ों को आपको कि किस प्रकार से ग्रोथ आएगी। सबसे पहले यहाँ पर स्टूडेंट की बिहेवियर की अगर बात करें तो स्टूडेंट, आज का स्टूडेंट किस प्रकार से एडमिशन लेता है। यदि आप अपने आप को एज अ स्टूडेंट समझते हैं, आप एज अ स्टूडेंट मानते हैं, तो जब आपने कॉलेज में एडमिशन लिया था तब क्या आप किसी ऐसे कॉलेज में गए गए थे जहां पर आपके दोस्त नहीं जा रहे थे, है ना? ऐसा नहीं था। क्या हो रहा है आज भी वही प्रचलन है, आज भी वही चलन चल रहा है कि अगर आपके दोस्त जो हैं, दस दोस्त हैं, दस में से अगर पांच दोस्त भी आपके किसी आ, किसी इंस्टिट्यूट में जाकर एडमिशन ले रहे हैं और आपको भी सेम कोर्स करना है तो आप उनके साथ ही जाओगे, आप उनके साथ ही जाओगे कि भैया मेरा दोस्त है ये वहां पर जा रहा है पढ़ने के लिए तो मैं भी उसके साथ ही जाऊंगा। ठीक है, स्टूडेंट बिहेवियर नंबर वन यही है कि स्टूडेंट जो है वो खुद से डिसीजन लेने से पहले ये देख रहा है कि उसके दोस्त कहां पर जा रहे हैं। ठीक है, तो वो अपने दोस्तों के साथ जा रहा है, बिल्कुल फैक्ट बात है। दूसरा, स्टूडेंट वहीं एडमिशन लेने जाता है जहां पर कोई नोन पर्सन है। नोन पर्सन का मतलब हो सकता है उसके दोस्त इस साल नहीं है या उसके एक साल पहले उन्होंने एडमिशन कहीं पर लिया था, तो वो उसे रिकमेंड कर रहे हैं कि भाई आ, मैंने यहां से पढ़ाई की है, तू भी यहां पर पढ़ाई कर सकता है। क्यों? और वो खुद लेकर जा रहा है उसको, वो अपने दोस्त को खुद लेकर जा रहा है। क्यों? क्योंकि उसने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है वहाँ पर, तो उसको हर एक चीज़ के बारे में जानकारी है कि भाई यहाँ पर क्या रूटीन होता है, कैसे पढ़ाई होती है, क्या तरीका होता है पढ़ाने का, कौन कैसे पढ़ाता है, सारी चीज़ें उनको पता है। यहाँ पर क्या-क्या आपको सुविधाएं मिलने वाली है, क्या टाइमिंग होती है, आपको क्या-क्या फ्रीडम दिया जाता है, तो वो सारी चीज़ आपको पता होती है ना। तो उस हिसाब से वो क्या करेगा, रिकमेंड करेगा अपने दोस्त को। तो जो उसका दोस्त है वो नोन पर्सन हो गया फिर, ठीक है। नोन पर्सन का मतलब ये कि या तो आपके इंस्टिट्यूट में उस नए स्टूडेंट के लिए कोई नोन पर्सन है जो, जो आपको भी जानता है, जो उस सेंटर को जानता है और उस स्टूडेंट को भी जानता है, ठीक है। या फिर स्टूडेंट से आपकी पुरानी कोई पहचान है, या आपके स्टाफ में जो काम कर रहे हैं उनकी कोई आप पह-, पुरानी पहचान है, तो वो स्टूडेंट आपके पास आएगा। क्यों? क्योंकि वो आपको या आपके किसी एम्प्लॉय को या आपके किसी स्टूडेंट को पहचानता है, तो वो व्यक्ति तभी आपके पास आ रहा है क्योंकि वो आप में से किसी एक को जानता है, किसी आपको पहचानता है, ठीक है। यानी कि इसका एक मतलब ये भी कह सकते हैं कि कोई भी स्टूडेंट किसी अननोन इंस्टिट्यूट में अननोन व्यक्ति के पास नहीं जाता है, ठीक। दूसरी फैक्ट। तीसरा फैक्ट है नोन प्लेस। नोन प्लेस का मतलब आप उस जगह पर जाना ज्यादा पसंद करोगे जिस जगह पर आप ऑलरेडी घूम चुके हो। ऑलरेडी घूम चुके हो का मतलब अगर आपको पता है एक एक चीज उस जगह के बारे में, तो आप, आप वहां पर आसान फील करोगे जाना, वहां पर आपको थोड़ा सा कंफर्ट मिलेगा जाने के लिए। लाइक अगर आप किसी प्रोडक्ट को खरीदने जाते, किसी सामान को खरीदने जाते हो, देखिएगा ये कस्टमर बिहेवियर है, स्टूडेंट का बिहेवियर है, आप भी इस चीज से कनेक्ट करोगे जरूर कि यदि आपको कोई एक सिंपल ईयरफोन भी खरीदना है, ठीक है, ईयरफोन खरीदना है, आप किसी अननोन शॉप में जाने से ज्यादा पसंद ये करोगे कि आप किसी नोन शॉप में जाओ। नोन शॉप का मतलब उस जगह पर जाओ जिसमें आप ऑलरेडी पहले कभी गए थे, वहां से आपने कोई प्रोडक्ट खरीदा था, आपने या तो आप दुकानदार को जानते होगे या आप उस जगह को जानते होगे कि भाई इस जगह पे मैं गया था, भले उससे अच्छी दुकान आपके बाजू में ही क्यों ना हो, लेकिन आप उस नए व्यक्ति के पास जाने से ज्यादा अच्छा ये मानोगे कि आप उस व्यक्ति के पास जाओ, भले वो दूर है लेकिन वो आपके लिए नोन प्लेस है, आप उस व्यक्ति को जानते हो, उस जगह को जानते हो, इसलिए आप वहां पर जाना पसंद करोगे। तो तीसरा फैक्टर है नोन प्लेस वाले जगह पर ही स्टूडेंट जाना पसंद करता है। इसके अलावा एक तो होती है भाई पेरेंट्स का सजेशन। पेरेंट्स का सजेशन भी सबसे ज्यादा मायने रखते हैं क्योंकि जो फीस होती है वो पेरेंट्स को देनी होती है। तो अगर आपके पेरेंट्स की कोई पहचान है तो भी आप जो है उनके पेरेंट्स के सजेशन के माध्यम से वहां पर एडमिशन ले सकते हो। यानी आपके पास स्टूडेंट जो आ रहे हैं वो अपने पेरेंट्स के सजेशन के थ्रू भी आते हैं। तो यहाँ पर आपने देखा दो प्रकार के जो एरिया होते हैं, रूरल एरिया होता है, अर्बन एरिया होता है। रूरल एरिया में अधिकतर जो होते हैं पेरेंट्स भी रिकमेंड करते हैं कि भाई आपको यहाँ जाना है, वहां जाना है, या फिर आप अपने दोस्तों के साथ जाकर वहां पर एडमिशन लेते हो। लेकिन जो अर्बन एरिया है, जो थोड़ा सा सिटी एरिया कहलाता है, वहां पर पेरेंट्स ही आपको लेकर जाते हैं और अक्सर जो है बच्चे भी इसके लिए दोस्तों के साथ मिलकर दो चार जगह पर घूम लेते हैं कि भाई हमको यहाँ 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 पर क्या-क्या जानकारी लेनी है। तो एक बड़ा फैक्टर पेरेंट्स का सजेशन भी यहाँ पर काम करता है। इसके अलावा इसके बाद भी मैं अगर कहूँगा कि भाई जैसे एक बात मैंने अभी बोली कि आप जो है कई जगह पर जाते भी हैं घूमने के लिए, स्टूडेंट कई जगह पर जाते हैं घूमने के लिए, तो उसमें से केवल टेन परसेंट स्टूडेंट ऐसे होते हैं, टेन परसेंट लोगों का चांस ऐसा होता है जो किसी नए इंस्टीट्यूट को ट्राई करना चाहते हैं, वो नई जगह पर जाना चाहते हैं, वो किसी पुरानी जगह पर एडमिशन नहीं लेना चाहते, किसी नोन पर्सन के पास एडमिशन नहीं लेना चाहते। ये एक नए इंस्टीट्यूट, इंस्टीट्यूट में एडमिशन लेने के लिए केवल, लेकिन इसकी परसेंटेज बहुत कम है, है ना, केवल टेन परसेंट स्टूडेंट हैं जो एक नए इंस्टीट्यूट को रिकमेंड करेंगे, नए इंस्टीट्यूट में जाकर एडमिशन लेंगे। नए का मतलब उनके लिए वो नया है, क्योंकि वो आज तक आपको ना जानते थे ना आपको पहचानते थे, और फिर भी वो आपके पास एडमिशन ले रहे हैं। तो ये केवल टेन परसेंट स्टूडेंट के साथ ऐसा हो सकता है। ये स्टूडेंट बिहेवियर, इसमें से एक एक पॉइंट आपने जो देखे होंगे, अगर आप अपने मद्देनजर आप सोचेंगे, थोड़ा अपने उससे सोचेंगे, पॉइंट ऑफ व्यू से सोचेंगे, तो आपको लगेगा कि हाँ ये सारे पॉइंट बिल्कुल वैलिड हैं, बिल्कुल सही हैं, और ऐसा आप भी करते, ऐसा आप भी सोचते अगर एज अ स्टूडेंट आप कहीं पर एडमिशन लेने जाते तो। ठीक है, चलिए इसके बाद बात करेंगे वे ऑफ प्रमोशंस। आपका प्रचार का तरीका क्या है, आप अपने सेंटर का प्रचार कैसे करते हैं? पैम्पलेट के माध्यम से, होर्डिंग के माध्यम से, बहुत पुराना तरीका है। मैक्सिमम जो सेंटर संचालक हैं, जो इंस्टीट्यूट चलाते हैं, कोचिंग सेंटर चलाते हैं, या आपका एमपी ऑनलाइन या सीएससी का सेंटर है, तो मैक्सिमम लोगों का तरीका होता है पैम्पलेट्स बंटवा कर या होर्डिंग्स लगाकर। आप जगह जगह पर अपने पैम्पलेट्स लगवाते हैं, अपनी अपनी होर्डिंग लगवाते हैं, जिसके माध्यम से आप उसमें लिखित रूप में जो टेक्स्ट होता है उसके रूप में आप प्रचार करते हैं, लोगों को अपने बारे में जानकारी देते हैं। इसके अलावा कमीशन टू ओल्ड स्टूडेंट, आपके यहाँ जो ऑलरेडी बच्चे पढ़ रहे हैं उन्हें आप कुछ कमीशन बेस पर ये बोलते हैं कि भाई आप एडमिशन लेके आइए और पर एडमिशन आपको कुछ इतना जो है अमाउंट दिया जाएगा, इसके आधार पर आप एडमिशन करवाते हैं। या आपने व्हाट्सएप ग्रुप बना के रखा, बहुत सारे एमपी ऑनलाइन यूजर ये करते हैं कि आपने व्हाट्सएप ग्रुप बनाया हुआ है और व्हाट्सएप ग्रुप में आप अपने यहाँ के जो वैकेंसी आ रही है उसके बारे में आप जानकारी दे रहे हो, या आपने जो इंस्टीट्यूट है आपने इंस्टीट्यूट के लिए आपने अलग-अलग बैच के लिए आपने ग्रुप बना के रखे हैं, वहाँ पर आप ग्रुप में क्या कर रहे हो, आप ऐड दे रहे हो कि भाई नए एडमिशन स्टार्ट हो गए हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आपके पास जो आप प्रचार कर रहे हो वो आपके कौन से स्टूडेंट के पास जा रहा है, एग्जिस्टिंग स्टूडेंट के पास जा रहा है, जो ऑलरेडी आपके पास हैं, जो ऑलरेडी आपके पास इनरोल्ड हैं, जो आपसे पढ़ रहे हैं। क्या वहां के थ्रू नए स्टूडेंट को आप कर रहे हैं कवर? नहीं कर पा रहे हैं। ठीक है, तो आपने व्हाट्सएप ग्रुप में डाला है, या फिर आपने फेसबुक पेज में या फेसबुक अकाउंट आपका है वहां पर आपने एक प्रचार डाल दिया, आपने व्हाट्सएप का स्टेटस अपना डाल दिया कि भाई नए एडमिशन स्टार्ट हो गए हैं, लेकिन आपके व्हाट्सएप स्टेटस को कौन-कौन देख रहा है, आपके व्हाट्सएप स्टेटस में आपके व्हाट्सएप में कौन जुड़ा है, आपके व्हाट्सएप में क्या अननोन पर्सन जुड़े हैं, अननोन स्टूडेंट जुड़े हैं जिन तक ये जानकारी पहुंचेगी, नहीं पहुंचेगी। आपके व्हाट्सएप ग्रुप में आपके फैमिली मेंबर जुड़े होंगे, आपके जो कलीग्स हैं वो जुड़े होंगे, आपके कुछ पुराने स्टूडेंट हो सकता है जुड़े होंगे। तो आपके व्हाट्सएप स्टेटस की जानकारी गई, लेकिन कहाँ पर गई? वो आपके फैमिली मेंबर तक गई, आपके जो पुराने स्टूडेंट वहाँ तक गई। क्या आपने किसी नए कस्टमर को इंगेज किया यहाँ पर? नहीं किया। तो आपके ये तरीके हैं तो सही, लेकिन पुराने तरीके हैं। इसके अलावा अगर आप इनके अलावा कोई और तरीके से आप करते हैं प्रमोशन, तो हमें वीडियो में कमेंट कीजिए, नीचे कमेंट बॉक्स पे जाकर बताएं कि आपका तरीका क्या है प्रचार करने का। मैं आपको सही तरीका बताऊंगा प्रचार करने का, लेकिन क्या आपका तरीका है प्रचार करने का, और अगर आपका तरीका सही है तो उसे आप और कैसे बेहतर कर पाओगे ताकि आप एडमिशन और तेजी से बढ़ा सको, उसको भी मैं आपको बताऊंगा। लेकिन उसके लिए आप भी कमेंट करें कि आपका तरीका क्या है प्रचार करने का, ठीक है। चलिए इसके बाद बात करेंगे physical promotion versus digital promotion, क्या होता है दोनों में अंतर। देखिए डिजिटल प्रमोशन का मतलब हमने क्या बोला, फेसबुक के माध्यम से, व्हाट्सएप के माध्यम से, इंस्टा के माध्यम से आप जो प्रमोशन कर रहे हैं, जो आप प्रचार कर रहे हैं अपना, ठीक है, उसमें और जो Physical प्रमोशन, Physical प्रमोशन मतलब आपने पैम्पलेट लगवाया, आपने होर्डिंग लगवाई, आपने अनाउंसमेंट करवाई, गाड़ी वगैरह चलवा दी आपने, या जगह जगह आपने पेंट, वॉल पेंटिंग करवा दी है, तो ये Physical प्रमोशन और डिजिटल प्रमोशन में क्या अंतर है, देखिए समझिएगा। अगर आप Physical प्रमोशन करते हैं तो आपको जो ऑडियंस है, आपकी एक्चुअल ऑडियंस है, आप उसे टारगेट नहीं कर पा रहे हैं। टारगेट नहीं कर पा रहे हैं मतलब आपका Physical ऑडियंस, Physical प्रमोशन में और डिजिटल प्रमोशन में अंतर, सिर्फ सबसे पहला अंतर जो आएगा वो है टारगेट ऑडियंस का। आप डिजिटल प्लेटफॉर्म में अपनी ऑडियंस को टारगेट कर सकते हो, लेकिन Physical प्रमोशन में आप अपनी ऑडियंस को टारगेट नहीं कर पाओगे। मतलब आपने Physical के माध्यम से पैम्पलेट लगवाया, होर्डिंग लगवाया, आपकी होर्डिंग्स को हर एज ग्रुप का आदमी देख रहा है, हर एज ग्रुप का आदमी देख रहा है, जिसको ज़रूरत है वो भी देख रहा है, जिसको ज़रूरत नहीं है वो भी देख रहा है, ठीक है। डिजिटल में आप ये कर सकते हो कि भाई हमको किसको दिखाना है, हम केवल उस व्यक्ति को वो ऐड दिखाएंगे जिसको एक्चुअल में ज़रूरत है, आपकी ऑडियंस जो है आप उसे दिखा पा रहे हैं। तो टारगेट ऑडियंस Physical, यहाँ पर आप Physical को हम बोल सकते हैं माइनस वन यहाँ पे मिला। कॉस्टली होता है भाई Physical प्रमोशन, वाकई में बहुत कॉस्टली होता है। आप पैम्पलेट छपवाओगे, किसी व्यक्ति को लगा के उस पैम्पलेट को बंटवाओगे, आप होर्डिंग्स लगवाओगे, आप पैम्पलेट छपवाओगे, इन सब में आपको पैसा बहुत जाएगा। डिजिटल प्रमोशन में आप कम पैसों में ज़्यादा लोगों तक पहुंच सकोगे, और इसका एक एग्जाम्पल मैं आज की वीडियो के लास्ट में आपको दिखाऊंगा जरूर कि किस प्रकार से आप कम प्रमोशन में मैंने क्या किया था और मैंने किस प्रकार से यहाँ पर प्रमोशन किया है, ठीक है। कॉस्टली पड़ेगा Physical. लोकेशन आप सेट नहीं कर सकते भाई Physical प्रमोशन में आप क्या कर रहे हो, लोकेशन आपने अपने आसपास या आसपास के गांव में आपने यहाँ पर पैम्पलेट चिपका दिए, चिपकाने के बाद क्या आप दोबारा घूम के जा रहे हो वहां पर कि भाई पैम्पलेट बचे भी हैं कि किसी ने निकाल दिए हैं? होर्डिंग आपने लगाई थी कहीं, किसी की होर्डिंग जो आपने लगाई है, जो आपने फ्लैक्स लगाए हैं, क्या वो वहां पर अभी भी अवेलेबल है या ऐसा तो नहीं कि वहां से निकाल दी गई है? तो लोकेशन में आप अपनी जगह पर बैठे हो, लेकिन आपने जिस व्यक्ति को काम दिया है लगाने के लिए, क्या वाकई में वो जाकर वहां पर लगा कर आ रहा है या उसने कुछ पैम्पलेट लगा दिए, कुछ पैम्पलेट अलग कर दिए? अब डिजिटल प्रमोशन में आप उसे ट्रैक कर सकते हो, ठीक है, Physical में आप इसे ट्रैक नहीं कर सकते हो। Physical प्रमोशन में आपको जो रिस्पॉन्स मिल रहा है वो आपके लिए अननोन है। अननोन का मतलब आपने मान लो अपने गांव में करीब 100 पैम्पलेट लगवाए, उस 100 पैम्पलेट का रिस्पॉन्स आपको कितना मिलेगा आप उस चीज़ को मेज़र नहीं कर पा रहे हो, आप उसे नाप नहीं पा रहे हो, ठीक है। कितने लोगों ने आपको देखा, आप कितने लोगों ने आपके पैम्पलेट को देखा, कितने लोग उससे कन्वर्ट हुए, कितने लोग आपके पास आ रहे हैं, ये आप ट्रैक नहीं कर पा रहे हो। लेकिन डिजिटल में आप इसे ट्रैक कर सकते हो। वेट फॉर रिस्पॉन्स, आप Physical प्रमोशन में आपने प्रमोशन कर दिया, उसके बाद आप, आप इंतजार कर रहे हो कि भाई साहब अब हमारे पास स्टूडेंट आएंगे, हमने तो प्रचार कर लिया, हमने अपना काम कर दिया, अब हमारे पास स्टूडेंट आएंगे एडमिशन लेने के लिए, आप इंतजार करते हो बैठ के, ठीक है। लेकिन डिजिटल प्रमोशन में आपको इंतजार नहीं करना होता है, आप एक्शन ले सकते हो वहां पर। कैसे ले सकते हो उसके बारे में भी बात करेंगे। इसके अलावा आप क्या Physical प्रमोशन में डेली अपडेट दे सकते हो? नहीं दे सकते हो भाई। आप रोज नए पंपलेट तो लगाओगे नहीं, आपने रोज नए पंपलेट तो आप लगाना पॉसिबल नहीं होगा, नहीं तो आपका खर्चा कई गुना बढ़ जाएगा, ठीक है। लेकिन डिजिटल प्रमोशन में आप डेली डेली क्या, आप हर घंटे नई अपडेट दे सकते हो, हर मिनट नई अपडेट दे सकते हो, आप अपने स्टूडेंट को नई नई जानकारी दे सकते हो, आप अपने स्टूडेंट को नए नए तरीके से उनको जो है प्रचार करवा सकते हो, प्रचार आप उनको दिखा सकते हो। तो डिजिटल और Physical में ज़मीन आसमान का अंतर है। Physical प्रमोशन अच्छा है, लेकिन तरीका अब पुराना हो चुका है, ज़्यादा कॉस्टली पड़ता है, समय के साथ बदलिए, डिजिटल प्रमोशन में आ जाइए। अब यहाँ पर देखिए मैं कुछ और चीज़ें बात करूंगा, मुद्दे की बात। अभी तक जो अपन ने पढ़ा, जो अभी तक अपन ने देखा, जो मैंने आपको समझाया, उसमें से कुछ मुद्दे की बात यह है कि स्टूडेंट आपके पास तभी आएगा जब वो आपको पहचानता होगा। जो अभी हमने इतनी बातें की उन सबसे जो सार निकल के आ रहा है, जो मेन मुद्दा निकल के आ रहा है, वो ये है कि स्टूडेंट आपके पास तभी आएगा जब वो आपको पहचानेगा, जब वो आपको रिकॉग्नाइज करेगा। इसके अलावा स्टूडेंट आपके पास तभी आएगा जब आपके पुराने स्टूडेंट आप उस स्टूडेंट को आपके लिए रिकमेंड करेंगे। रिकमेंड करेंगे, क्यों करेंगे रिकमेंड? क्योंकि उनको अच्छा एक्सपीरियंस मिला, उनको अच्छा एक्सपीरियंस मिला तो वो अपने दोस्तों को भी बोलेंगे कि भाई तुम भी यहां पर जाओ, ठीक है। क्यों वो आपको रिकमेंड क्यों कर रहे हैं? क्योंकि उनका एक्सपीरियंस अच्छा था। इसके अलावा वो आपकी पॉजिटिव ब्रांडिंग करेंगे। पॉजिटिव ब्रांडिंग का मतलब क्या हुआ, वो आपके बारे में जाकर लोगों को बोलेंगे हाँ वहाँ पर बहुत अच्छी पढ़ाई होती है, वहाँ पर आपको ये सुविधा मिलती है, आपको वो सुविधा मिलती है। जब आपकी पॉजिटिव ब्रांडिंग होगी ऑटोमेटिक आपके पास नए कस्टमर आएंगे, नए स्टूडेंट आएंगे, ठीक है। इसके अलावा स्टूडेंट know your routine, स्टूडेंट को आपके बारे में एक एक बात पता होनी चाहिए। आपके बारे में मतलब आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन नहीं, आपके इंस्टिट्यूट की पर्सनल इन्फॉर्मेशन अपन बोल सकते हैं कि भाई आपके यहाँ किस तरीके से पढ़ाई होती है, कौन सी फैकल्टी आपके सब्जेक्ट कौन से पढ़ाती है, या क्या आपका प्रैक्टिकल किस दिन होता है, आपके यहाँ थ्योरी किस दिन होती है, आपके यहाँ कितने सिस्टम अवेलेबल है, आपके यहाँ रूटीन क्या है, आपके यहाँ एंटर करेंगे तो आपको रिसेप्शन में कौन मिलने वाला है। तो ये जो एक पूरा लोकेशन या आप बोल सकते हो जो अंदर की चीजें हैं वो स्टूडेंट को पता होनी चाहिए, वो उससे अवेयर होगा, आपके पास जरूर आएगा, ठीक है। इसके अलावा आप उन्हें डेली अपडेट करते रहें। डेली अपडेट कैसे करेंगे भाई? अगर आपको किसी व्यक्ति या किसी इंस्टिट्यूट की डेली अपडेट मिल रही है, आपको पता है कि आज यहाँ पर ये हो रहा है, आज यहाँ पर ये हो रहा है, आज इस सेंटर में एग्जाम कंडक्ट कराया गया था, आज इस सेंटर में 26 जनवरी मनाई गई थी, आज इस सेंटर में आ, कुछ प्रोग्राम हुआ था, आज इस सेंटर में इस टॉपिक पर पढ़ाई की गई। अब आपको जब पता है, आप देख रहे हो रोज उसको देख रहे हो कि भाई यहाँ पर ये चीजें हो रही हैं लगातार, आप भी ज्वाइन करना आपके लिए आसान होगा। क्यों? क्योंकि आप तो जानते हो उसको, आप उनको जानते हैं, बहुत अच्छे से जानते हैं, क्योंकि आपने डेली उनकी रूटीन फॉलो फॉलो की है, ठीक है। तो जब आप उनको जानने लगे तो आपको वहां पर जाना आसान हो गया, ठीक है। ये मैं स्टूडेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से बोल रहा हूं। तो स्टूडेंट आपके पास तभी आएगा जब वो आपको बहुत अच्छे से जानता होगा। अब इन सब चीजों से बात निकल के सिर्फ ये आती है कि यदि आपको वाकई में स्टूडेंट की संख्या बढ़ानी है या आपके कस्टमर की संख्या को बढ़ाना है तो यहां पर बात क्या होगी, क्या होना करना होगा आपको, आपको उस स्टूडेंट तक पहुंचना पड़ेगा, आपको अपने कस्टमर तक पहुंचना पड़ेगा, आपको अपनी जानकारी स्टूडेंट तक देनी पड़ेगी, आपको अपने बारे में स्टूडेंट को बताना पड़ेगा, आपको उनसे जुड़ना पड़ेगा। लेकिन इन इन सब चीजों के लिए लेकिन इन सब चीजों के लिए Physical प्रमोशन जो मैंने आपसे बोला वो बहुत महंगा होगा, ठीक है। अभी आपको क्या जानना है, क्या तरीका है प्रमोशन करने का, प्रचार करने का, सबसे सही तरीका डिजिटल प्रमोशन करना है। लेकिन डिजिटल प्रमोशन का भी एक तरीका होता है, हर कार्य को करने का एक ढंग होता है, एक तरीका होता है, एक अपन बोल सकते हैं कि एक स्टेप बाय स्टेप आपको वो चीजें करनी होती है। अगर आप गलत तरीके से उसको करेंगे, भाई आपने व्हाट्सएप में तो आप कर रहे हो प्रचार, ठीक है, व्हाट्सएप अभी भी मैं आपसे बोल रहा हूं कि आप व्हाट्सएप में प्रचार कर रहे होगे, आप अपने स्टेटस में डाल रहे होगे कि आपके यहाँ एडमिशन स्टार्ट हो गया, बहुत सारे लोग कर रहे हैं ये चीज़ें, ठीक है। आपने व्हाट्सएप में ग्रुप बनाया, वहां पर आप डाल रहे होगे, आप अलग अलग ग्रुप में ये चीज़ें शेयर कर रहे होगे कि भाई एडमिशन स्टार्ट हो गए हैं, जल्दी से आए एडमिशन लें। अगर आपके कॉन्टैक्ट में कोई हो तो आप उनको बताएं कि भाई एडमिशन लें। आप कर रहे हो प्रचार, डिजिटल तरीके से कर रहे हो, लेकिन ये तरीका गलत है आपका, ये सही तरीका नहीं है प्रचार करने का। प्रचार करने का भी सही तरीका होगा तभी आपके पास नए कस्टमर आएंगे। अगर आप वाकई में चाहते हैं नए कस्टमर आए तो आपको तरीका क्या क्या आपके पास होना चाहिए। चलिए आगे बात करेंगे। इसके अलावा क्या, हाउ, कैसे करोगे आप, ये चीज़ें कैसे आएगी आपके पास, ठीक है। अब यहाँ पर अपन देखते हैं कुछ वीडियो। सबसे पहला काम तो आपको वीडियोस बनाना आना चाहिए। अगर आप वीडियोस नहीं बना पा रहे हैं, मैं यहाँ पर वीडियो बना रहा हूं, मैं आप तक पहुंच पा रहा हूं, आपको वीडियो बनाना है ताकि आप किसी और तक पहुंच पाए, ठीक है। कैसे बनाना है, क्या यूज करना है, मैं आपको सिखाऊंगा जरूर। वीडियोस आपको बनाना होगा। इसके अलावा गूगल my business में आपका अकाउंट होना चाहिए, जस्ट डायल में आपका अकाउंट होना चाहिए, फेसबुक पेज आपके पास होना चाहिए, फेसबुक पेज का एड अकाउंट आपके पास होना चाहिए। सारी चीजें आपके पास होनी चाहिए, वन बाय वन होनी चाहिए। कैसे बनाना है, कैसे करना है, क्या स्टेप होंगे, किस प्रकार की प्रोसेस होगी, सारी चीजें मैं आपको सिखाऊंगा। वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिएगा। इसके अलावा लगातार यूट्यूब के वीडियो के माध्यम से भी मैं आपको जानकारी देता रहूंगा। अब यहां पर कुछ चीजें और देखते हैं। देखिए ये है मेरा फेसबुक पेज। यहां पर आ, मेरा एक सेंटर भी है, तोमर कंप्यूटर बीजाडांडी, तोमर इंस्टीट्यूट ऑफ कंप्यूटर। ये एक सेंटर और है जिसे मेरे बड़े भाई चलाते हैं, जो कि है बरेला में जबलपुर के पास। इसके अलावा मेरा एक सेंटर और है जो कि है तोमर कंप्यूटर बीजाडांडी, जो कि मंडला जिले में पड़ता है। यहां पर मैंने अपना एक फेसबुक पेज बनाया था, ज्यादा समय पहले की बात नहीं है। ये पेज, ये चीजें देखिए, हम भी ऐसा नहीं है कि हम ये बहुत समय से कर रहे हैं, हमने भी ये चीज़ें पिछले लास्ट एक या दो मंथ में सीखी है और जो मैंने सीखा है, जो मुझे रिस्पांस मिला है, उसके बारे में मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ चीज़ें। ये हमारा पेज है जो आप अभी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। इसमें हम डेली अपडेट करते हैं। क्या अपडेट करते हैं भाई, जो हमारे यहाँ बच्चे आ रहे हैं, स्टार्टिंग में आ रहे हैं, टाइपिंग कर रहे थे या जो भी आप काम कर रहे हैं उसकी हमने फ़ोटोज़ अपडेट की। यहाँ पर क्लासेस अगर हो रही हैं वहाँ पर तो क्लासेस क्या टेस्ट अरेंज किया, टेस्ट कैसे हुआ, या वहाँ पर जो स्टूडेंट की क्लासेस लग रही हैं, क्लासेस कैसी लग रही हैं, ये चीज़ें हम उस पेज पेज में क्या कर रहे थे, आ, लोगों को शेयर कर रहे हैं। लोगों को शेयर करने से क्या हो रहा है, लोगों की नज़र में ये चीज़ें बार बार जा रही है कि हाँ यार यहाँ पर ये स्टूडेंट जाता है, ये स्टूडेंट जाता है। अब इसमें से बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो उनकी पहचान के भी होंगे। तो क्या हो रहा है, उनको एक पॉजिटिव मैसेज जा रहा है कि हाँ इनके यहाँ एडमिशन है, इनके यहाँ इतने बच्चे अवेलेबल हैं और ये सब उनके यहाँ पढ़ने जा रहे हैं। हम उनको ये चीज़ें दिखा रहे हैं, उनसे जुड़ रहे हैं, ठीक है। इसके साथ साथ हम उनको कुछ काम की चीज़ें दे रहे हैं। भाई स्टूडेंट हिंदी टाइपिंग सीखना चाहता है, वो जानना चाहता है, कंप्यूटर से नॉलेज के बारे में जानना चाहता है, तो लगातार हम उस फेसबुक पेज में उनको डेली कम से कम कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ उनको अपडेट जरूर देना है आपको। जैसे कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, कंप्यूटर से रिलेटेड कुछ बातें हैं, या आप अपने बारे में जानकारी देना चाहते हैं, जो भी आपको बताना है, आपको दिन में कई कई बार वो चीज़ें आपको उनको बतानी पड़ेगी फेसबुक पेज के माध्यम से। जैसे ये भी हमने उनको अपडेट किया हुआ था। इसके अलावा एक ऐड हमने डाला, देखिए अब बात करूंगा ऐड हमने चलाया, वहां पर हमने उस पेज में ऐड डाला था। यहां पर आपको एक ऐड दिख रहा होगा सिंपल सा, जिसमें एक वीडियो हमने बनाया। वीडियो के माध्यम से आ, हमने जाकर उनको ये ऐड दिखाया, जिसमें हमने जानकारी दी कि भाई हमारे यहाँ के एडमिशन जो है स्टार्ट हो गए हैं, जो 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 अभी एडमिशन लेना चाहते हैं वो आके हमसे इस जगह पर, इस पते पर संपर्क कर लें। अभी यहाँ नीचे आप देख पा रहे होगे नीचे आप देख पा रहे होगे यहाँ पर जो रीच और इंगेजमेंट है, 2216 प्यूपिल्स की रीच हुई थी। रीच यानी उन लोगों तक हम पहुंचे थे, और इंगेजमेंट 281 लोग इस एड से जुड़े जो यहाँ पर आए, क्लिक किया, देखा, इसको सुना, इसको समझा कि क्या है भाई एड में क्या बताया जा रहा है। 281 लोगों यहाँ पर जुड़े और आप यकीन मानिए इसमें से, अब ये नहीं बोलता मैं 100% आपको रिजल्ट मिलेगा, लेकिन फिर भी केवल एक पोस्ट जो मैंने 14 जनवरी को की थी और 14 जनवरी को ये मैंने किया हुआ था, आज जो है फरवरी चल रहा है, इस ऐड की मदद से, अच्छा मेरे पास जो स्टूडेंट आ रहे थे उनसे मैं जानकारी भी कर रहा था कि भाई आपको जानकारी कहाँ से लगी, ठीक है, क्योंकि वो मेरे लिए अननोन थे लेकिन वो मुझको जानते थे। वो स्टूडेंट मेरे लिए अननोन भले होगा लेकिन वो मुझे जान रहा था, वो मुझे जानता था कि सर हाँ मैं आपका ऐड देखा था, फेसबुक में देखा था, इंस्टाग्राम में देखा था, आपके बारे में मैं जानता हूँ, मैंने आपके पेज को फॉलो किया है, आपके यहाँ की डेली अपडेट मुझे मिलती रहती है, तो वो मुझे जान रहा था। तो इस प्रकार से यहाँ पर हम बात करें कि दो सौ इक्यासी इंगेजमेंट जरूर हुई थी, लेकिन इस दो सौ इक्यासी इंगेजमेंट से इस ऐड की मदद से मेरे पास 55 एडमिशन आए थे, 55 एडमिशन इस एक ऐड की मदद से आए थे और इस ऐड को चलाने में मैंने इन्वेस्ट किए थे मात्र ढाई सौ रुपए, ठीक है, टू फिफ्टी रुपीज, ढाई सौ रुपए मैंने इन्वेस्ट किए इस ऐड में, और इस एक ऐड में ढाई सौ रुपए के मेरे पास 55 एडमिशन आए थे। तो क्या अभी तक आप ये बता सकते हैं कि क्या आपने पंपलेट के माध्यम से, होर्डिंग के माध्यम से, फ्लेक्स के माध्यम से ढाई सौ रुपए के इन्वेस्टमेंट में 55 एडमिशन कहीं लेकर आए? नहीं आ, आपने किया आज तक। एक और चीज दिखाता हूं, चलिए एक और ऐड 7 जनवरी को डाला था मैंने, इसमें भी मेरे पास 1290 की रीच गई थी, 204 एंगेजमेंट आए थे। यहां से भी मैंने 32 एडमिशन लगभग मेरे यहां से भी आए थे, 30 से 32 एडमिशन मेरे इस ऐड के माध्यम से भी आए थे। तो सबसे आप बोल सकते हैं कि यहां पर जो तरीका है, ये डिजिटल तरीका आज के समय का बिल्कुल बदल गया है। इसने जो पहले Physical प्रमोशन थी वहां पर आप ट्रैक नहीं कर पा रहे थे, यहां पर आप ट्रैक भी कर पाओगे, आप देख पाओगे आपके पास कस्टमर कौन आ रहा है, कैसा कस्टमर आ रहा है, ठीक है। तो इन्हें आप जरूर देखिएगा। इसके अलावा ये मैंने यहाँ पर लाइव क्लास भी ले रहा था, हमारे यहाँ जो क्लास हो रही थी वो क्लास क्लास भी मैंने लाइव क्लास चलाई थी, जिसमें उस समय पे लगातार तुरंत में क्या 20 एंगेजमेंट हो गए थे, 22 पीपल तक लाइव क्लास मेरी पहुंच गई थी, 22 पीपल तक, नए लोगों तक, और 20 एंगेजमेंट 20 लोग वहां जुड़ भी रहे थे। अच्छा, इसके अलावा एक और चीज़ मैं यहाँ पर आपको दिखाना चाहूँगा, कॉर्नर पे आपको दिख रहा होगा प्यूपिल रीच 28 दिन के अंदर 13 जनवरी से 9 फरवरी के बीच का यहाँ पर जो इनसाइट दिख रहा है, इनसाइट दिख रहा है आपको साइड में, 28 दिन के अंदर प्यूपिल रीच्ड 9117, पोस्ट एंगेजमेंट 808, पोस्ट एंगेजमेंट 808, अगर 808 पोस्ट एंगेजमेंट में से अगर आपके पास मात्र, अ, हम बोल रहे हैं कि 100 एडमिशन भी आ रहे हैं, 800 में से 100 एडमिशन भी आ रहे हैं, ठीक है, बहुत कम रेशियो, 70 भी आ रहे हैं, 50 भी आ रहे हैं, तो क्या ये तरीका बुरा है Physical की अपेक्षा? क्यों? क्योंकि आप तो यहाँ पर ट्रैक भी कर पा रहे हो कि आपके पास कस्टमर कौन से हैं, आपके स्टूडेंट कौन है, आपसे कौन जुड़ना चाहता है, आप एक्शन ले सकते हो, आप उनसे बात कर सकते हो, आप उन्हें कॉल कर सकते हो, ठीक है। तो ये तरीका आज के समय का है जो आपके लिए वाकई में बहुत फायदेमंद है, जिसके थ्रू आप बहुत आसानी से ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक जुड़ सकते हो, ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर तक पहुंच सकते हो, ठीक है। आप भी सीखना चाहते हो कि आपको कैसे करना है ये सारी चीज़ें, हमारा कोर्स है जिसका नाम है ग्रो your local business. ये सारा एक्सपीरियंस जिस तरीके से मैंने अपने सेंटर में एडमिशन बढ़ाए, जिस तरीके से मैंने ऐड बनाया, मैंने फेसबुक पेज बनाया, मैंने अपना गूगल अकाउंट बनाया, गूगल my business का अकाउंट बनाया, कैसे मैं ऐड चला रहा हूँ, ये सारी चीज़ें, कैसे मैं वीडियो बनाता हूँ, कौन सा सॉफ्टवेयर है जिससे मैं एडिटिंग कर रहा हूँ, ये जो आपको एडिटिंग दिख रही है ये किस सॉफ्टवेयर की मदद से कर रहा हूँ, ये सारी चीज़ें मैंने इस कोर्स में सिखाई है, सारी चीज़ें इस कोर्स में सिखाई है, ठीक है। सटीक जानकारी दी है, ज़्यादा भारी वीडियो नहीं है, ज़्यादा, आ, लंबे वीडियो नहीं है या ज़्यादा मात्रा में वीडियो नहीं है, कम वीडियोस में केवल नॉलेज की बात की है कि आपको क्या-क्या करना है, बिल्कुल सटीक काम किया है। और ये कोर्स 2000, 4000 या 5000 का नहीं है, मात्र 299 का कोर्स है। एक बार ये कोर्स आपको खरीदना है, एक बार आपको ये वीडियो सारे देखने हैं, अपने आप को तैयार करना है, अपने आप को ट्रेनिंग देनी है और फिर लाइफ टाइम आप अपने, अ, जो कोर्सेज हैं, जो अपने अपना प्रचार का तरीका है वो आप बदल सकते हैं। इसके साथ साथ इस कोर्स में अगर कोई नए अपडेट होते हैं तो हम भी, हम आपको नए अपडेट भी यहाँ पर कोर्स में अवेलेबल करवाएंगे। साथ ही साथ हम आपको और नई नई चीज़ें यहाँ पर इसके साथ साथ बिजनेस की नई नई स्ट्रेटजीज भी हैं जो हम आपको सिखाएंगे। यदि आपको प्रमोशन में कोई त-, प्रॉब्लम आ रही है, कोई तरीका आपको, अ, जो है आपके पास और कोई, अ, सजेशन है कि आप ऐसा कर रहे हैं इसको और कैसे सुधार सकते हैं, आप हमसे चैट ऑप्शन है इस ऐप के अंतर्गत, वहां पर जाकर भी आप हमसे सजेशन ले सकते हैं, हम आपको बताएंगे कि सही तरीका क्या होगा बिजनेस को ग्रो करने का, ठीक है। इस ऐप को, इस कोर्स को अगर आप एक्टिवेट करना चाहते हैं, हमारा ऐप है जिसका नाम है Computer Gyan Kendra, जो आपको मिल जाएगा प्ले स्टोर में, गूगल प्ले स्टोर में भी अवेलेबल है। साथ ही साथ वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दी है, वहां पर जाएं और इस ऐप को डाउनलोड करें, कोर्स को अभी एक्टिवेट करें। और इस ऐप में आपको चैट ऑप्शन भी मिलेगा जहां पर जाकर आप हमसे, अ, बातें भी कर सकते हो, जहां पर आप हमें मैसेज करें जिसका रिप्लाई हम आपको जरूर देंगे, ठीक है। तो यदि वाकई में आप चाहते हो अपने बिजनेस में कि आपके बिजनेस में ग्रोथ आए, तो अभी ऐप को डाउनलोड कीजिए और देखिए कि किस प्रकार से आप अपने बिजनेस को वाकई में बढ़ा सकते हैं। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।